नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त दिल्ली के बल्लीमारान विधानसभा जिला चांदनी चौक में मौजूद हूँ। साथ ही हमारे एडवोकेट धीरेन्द्र देव शर्मा जी हैं, जो कि बल्लीमारान मंडल के अध्यक्ष चुने गए हैं। आइए इनसे सीधी बात करते हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है धीरेन्द्र जी आपका।
धन्यवाद आपका।
सर, मैं आपसे पहला सवाल करूंगा, 500 वर्ष का जो हमारा संघर्ष रहा, आज कहीं ना कहीं रंग लाया सर, राम जी अपने घर अयोध्या लौट चुके हैं सर, इस पे आप सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे सर?
इस पे सबसे पहले तो मैं समस्त देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं कि प्रभु राम जो हमारा साढ़े पाँच सौ वर्ष का संघर्ष था, उसके उपरांत आज अपने स्थान पर वापस आए हैं।
जी।
हम लोगों ने जी भर के दीपावली मनाई।
बिल्कुल।
पंद्रह सत्ताईस में जब मीर बाकी ने इस मंदिर को तोड़ के मस्जिद का को तामीर करा था, उसके बाद लाखों व्यक्तियों ने संघर्ष करके अपने प्राणों की आहुति दी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल सर।
लेकिन उस आहुति का परिणाम इतने बड़े संघर्ष के रूप में आज हमारे सामने है।
जी।
हम लोगों ने सारे संघर्ष को पार पाके मंदिर को प्राप्त किया है और ये सब प्रभु श्री राम की कृपा से, प्रभु श्री राम के आशीर्वाद से, प्रभु श्री राम ने माननीय मोदी जी को इसका माध्यम बनाया, उनके द्वारा किए गए प्रयासों से आज यह सब संभव हुआ है।
यस सर। जी। बिल्कुल सर।
इसलिए हम प्रभु श्री राम की जय बोलते हैं और प्रभु राम से आशा करते हैं कि वो इस देश के अंदर खुशहाली, शांति और सद्भावना लाएंगे।
सर, अभी आपकी पार्टी ने जिम्मेदारी दी है बल्लीमारान से मंडल अध्यक्ष बनाया सर, उसके बाद से कितनी शुरुआत, कैसा काम हुआ है?
मेरे को जिम्मेदारी सितंबर में मिली थी 2023 के अंदर। उसके बाद से हम सतत लगातार पार्टी के कामों में लगे हुए हैं। हमने पार्टी के धरने में, प्रदर्शन में, अन्य जो भी पार्टी ने काम दिए हैं, नए बोर्ड बनाने का कार्य है और भी अन्य काम है, प्रभु श्री राम का ये कार्य था, सब कामों में पार्टी के दिशा अनुसार लगे हुए हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल सर। हम्म।
और 2024 में हमारा एक ही लक्ष्य है कि मोदी जी को पुनः तीसरी बार इस देश का प्रधान सेवक बनाना।
तो आपको लगता है सर इस बार बनेंगे मोदी जी प्रधानमंत्री? एक तरफ आप देख रहे हैं इंडिया गठबंधन जो बना है, सभी पार्टियां लड़के चुनाव लड़ रही है, कैसा मुकाबला रहेगा इस बार?
इस बार 2024 में मोदी जी का कोई मुकाबला नहीं है, कोई मुकाबला नहीं है।
कोई मुकाबला नहीं सर।
ये जो गठबंधन है ना, यह गठबंधन तो केवल और केवल लालच का गठबंधन है। इनको सत्ता किसी ना किसी ये इनके प्रकार सत्ता चाहिए जिससे कि यह इस देश को लूट सकें, इस देश के अंदर जो भी रिसोर्सेज हैं उनका दोहन करके अपना घर भर सकें।
जी। हम्म। सर,
परंतु जब तक मोदी जी हैं यह संभव नहीं है।
सर, अभी राहुल गांधी जी ने अभी 15 राज्यों में भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत की है, मणिपुर से शुरुआत हुई सर, तो क्या लगता है इससे आपको सर?
राहुल गांधी जी की न्याय जोड़ो यात्रा जो चल रही है, यह न्याय पहले अपने प्रति तो कर लें।
ये किसके लिए न्याय मांग रहे हैं?
जनता के लिए मांग रहा सर ये।
जनता के लिए न्याय न्याय किस चीज़ का न्याय मांग रहे हैं जनता के लिए? कौन कौन वंचित है? इस समय सारा देश खुशहाल है, हर व्यक्ति खुशहाल है देश के अंदर।
हम्म। हम्म। जी।
कहीं कोई दंगा नहीं है, कहीं कोई आगजनी नहीं है, कहीं किसी भी प्रकार का कोई आतंकवाद की घटना नहीं है, कोई भी वंचित नहीं है देश के अंदर।
जी सर। जी जी।
जब से मोदी जी का शासन आया 2014 से इस देश में लगातार खुशहाली बढ़ रही है।
जी सर।
केवल और केवल विपक्ष का ये प्रोपेगेंडा है कि यहाँ पे बेरोजगारी है।
जी।
मैं पूछना चाहता हूँ, 2014 से पहले क्या बेरोजगारी नहीं थी?
हम्म।
इन्होंने कितना कि, कितना वो दिया है अपने टाइम में रोजगार?
जी। हम्म।
जितना रोजगार मोदी जी ने इस देश में उपलब्ध कराया है, मैं नहीं मानता पिछले सत्तर सालों के अंदर कांग्रेस की सरकार ने ऐसा कोई भी उपलब्धि हो।
सर सवाल मेरा ये भी है, जैसे कुछ पार्टियों का कहना है कि कहीं ना कहीं मोदी जी हैं, कहीं ना कहीं राम मंदिर के मुद्दे पे इस बार चुनाव लड़ रहे हैं तो चौबीस में, क्या ये एक मुद्दा है सर?
मोदी जी राम मंदिर के मुद्दे चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। मोदी जी ने जो पिछले दस सालों में अपनी विकास यात्रा करी है, मोदी जी उसके ऊपर चुनाव लड़ रहे हैं। मोदी जी ने जनधन योजना का अकाउंट खुलवाए, मोदी जी ने उज्ज्वला योजना शुरू करी, घर घर में उज्ज्वला योजना के नाम से सिलेंडर दिए।
जी। हम्म।
उन महिलाओं से पूछो जो चूल्हे में लकड़ी जला के रोटी सेका करती थी, आज उनके पास उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर है।
सर दिल्ली में लाभ मिला है इन योजनाओं को लेकर अगर बात करें?
दिल्ली में जो हम पार्टी लेवल पे लाभ दे सकते थे उन्होंने दिलवाया है, लेकिन दिल्ली सरकार की तरफ से इन योजनाओं को लागू नहीं किया गया।
बिल्कुल।
इवन दिल्ली में आयुष्मान योजना भी लागू नहीं की गई, जिससे कि कोई गरीब व्यक्ति अपना फ्री में इलाज करा सके।
तो क्या वजह है, मतलब दिल्ली सरकार आम आदमी पार्टी पे या सॉरी दिल्ली सरकार जो है कहीं ना कहीं केंद्र या एलजी पे ठीकरा फोड़ती है सर, कहते हैं वो हमें कहीं ना कहीं कोई भी योजना वो लागू उन्होंने देती है।
ऐसा है जी, दिल्ली सरकार काम करना चाहती नहीं है, वो है केवल अराजकता फैलाना चाहती है। देखिए, अटल जी टाइम पे शीला जी की सरकार थी दिल्ली में छः साल, ठीक है।
बिल्कुल सर।
अटल जी और शीला जी का टकराव बिल्कुल नहीं हुआ।
नहीं।
क्यों? कि शीला जी जो भी फाइल भेजा करती थी केंद्र सरकार के पास, वो एलजी के माध्यम से जाती थी।
हम्म।
जो भी नियम कानून सरकार चलाने के थे उनके मातहत ही वह कार्य करती थी। लेकिन केजरीवाल की सरकार इन नियम कानून को नहीं मानती।
जी सर।
उसने काम नहीं करना, केवल बहाना बनाना है कि एलजी हमें काम नहीं करने दे रहा।
जी। अच्छा, चौबीस के बाद सर फिर पच्चीस के विधानसभा चुनाव है सर, दिल्ली में आपकी लगभग काफ़ी समय से सरकार भी नहीं बन पाई। इस बार आप कह रहे हैं जैसे कहीं ना कहीं मोदी जी जो चल रहा है फैक्टर चौबीस में, तो पच्चीस में क्या लगता है आपको?
देखिए, हमारी पूरी तैयारी है और पूरी कोशिश है, और दिल्ली की जनता भी केजरीवाल की जो खुराफातियाँ हैं, जो उसके कारनामे हैं, उन सबको जान चुकी है, पहचान चुकी है। इसलिए 2025 की विधानसभा में जो फरवरी में होगी, उसमें भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत से सरकार बनाएगी।
क्यों लग रहा है आपको सर, क्या मुद्दे, क्या विजन लेके चल रहे हैं?
सबसे बड़ा मुद्दा तो जो है केजरीवाल के भ्रष्टाचार हैं। आप केजरीवाल की कोई फाइल उठा लो, उसमें केवल भ्रष्टाचार ही पाया जाता है।
बिल्कुल।
राशन घोटाला, उसमें भ्रष्टाचार। आबकारी नीति बनाई, उसमें भ्रष्टाचार। आबकारी नीति आप देख लो, सिसोदिया जी, संजय सिंह जी, ये दोनों जेल के अंदर हैं, इनको सुप्रीम कोर्ट तक से जमानत नहीं मिल रही। केजरीवाल जी ईडी के संबंध पर डर के मारे नहीं जा रहे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि इसके अंदर घोटाले की बू है, घोटाला किया गया है कहीं ना कहीं किसी न किसी स्टेज पर।
हम्म। जी।
इसी डर से कि ईडी कहीं उनको गिरफ्तार ना कर ले, वो उसके संबंध में पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हो रहा है।
धीरेन्द्र जी, आप एक मंडल अध्यक्ष हैं, तो लोगों के बीच में या पार्टी के लिए आप किस तरह से मतलब सेवा भाव कर रहे हैं?
देखिए जी, जो भी कोई व्यक्ति हमारे पास कोई समस्या लेके आता है, जिस समस्या को हम, हमें लगता है कि हम उसका निराकरण अपने स्तर पर कर सकते हैं, तो हम उसको अपने स्तर पर करते हैं।
यस सर।
यदि लगता है कि समस्या थोड़ी बड़ी है, हमारे को उसको आगे अपने वरिष्ठ नेताओं के आगे प्रस्तुत करना है, तो हम उसको आगे ले जाते हैं और कोशिश करते हैं कि उस समस्या का वहाँ जाके निराकरण हो जाए।
बड़ी, हाँ जी। जी सर। जी। बाकी आप आप अपनी पूरी टीम को लेके सर कैसे लेके चल रहे हैं आप?
हमारी बिल्कुल पूरी टीम कंधे से कंधा मिलाए काम कर रही है। सब लोग एक दूसरे के बिल्कुल सहयोगी हैं, किसी भी प्रकार का कोई कहीं भी दिक्कत नहीं है।
यस सर। जी। अच्छा, मैं जानना चाहूँगा अभी आपके जो बल्लीमारान जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है बेसिक, यहाँ के आम आदमी पार्टी के ही दोनों पार्षद विधायक हैं सर, क्या समस्या, क्या हालात हैं इन क्षेत्रों के आज?
इस क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या है अवैध निर्माण।
अवैध निर्माण को लेके
जी। इस क्षेत्र में दूसरी बड़ी समस्या है सड़कें टूटी हुई हैं, पानी पानी गंदा आता है, या तो आता ही नहीं है, आता है तो गंदा आता है। ये तीन समस्या हैं।
किस वजह से पानी, ये समस्या जो है किस वजह से बनी है सर सारी समस्या?
ये समस्याएं बनी हुई हैं कि ना तो विधायक काम करता, वो तो विधायक तो हमारा मंत्री भी दिल्ली सरकार के अंदर, वो बिल्कुल काम नहीं करता, ना हमारा जो कॉरपोरेटर है वो काम नहीं करता।
जी। जी।
सड़कें टूटी हुई हैं, गलियां टूटी हुई हैं, सीवर भरे हुए हैं, जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है।
जी। हम्म।
ये सारी समस्याएं जिनके लिए विधायक को और पार्षद को जनता को जवाब देना पड़ेगा। आने वाला चुनाव हम लोग इस विधानसभा में इन जो स्थानीय समस्याएं हैं इन्हीं के ऊपर लड़ेंगे और हमारे उस समय विधायक को और पार्षद को ये जवाब देना पड़ेगा कि भाई इन समस्याओं का निराकरण क्यों नहीं किया गया।
जी सर। सर, आप संघर्ष तो काफ़ी समय से करते आ रहे हैं, मगर कभी बल्लीमारान विधानसभा से कभी भाजपा से विधायक नहीं बन पाया सर। शायद लगभग कांग्रेस ने राज किया, हारून जी ने, इसके बाद फिर आम आदमी पार्टी ने राज किया, क्या वजह है सर इसकी?
देखिए, सन तिरानवे में जब पहला विधानसभा इलेक्शन हुआ था, उस समय विश्वम्भर शर्मा जी हमारे अच्छे बड़े नेता थे, वो चुनाव लड़ते, अब स्वर्गीय हैं वो।
यस। हाँ जी।
वो उस समय मात्र चौदह सौ सत्तावन वोट से हारून यूसुफ चुनाव हार गए थे। कुछ कारण रहे थे जिसमें केवल केवल मात्र चौदह सत्तावन वोट से चुनाव वो हारे।
जी। Okay okay.
उसके बाद कुछ दूसरे कारण है कि यहाँ पे जो है धीरे धीरे आबादी का संतुलन बिगड़ता चला गया।
हम्म।
आबादी के संतुलन के बिगड़ने की भी एक बहुत बड़ी वजह रही कि हम जो है विधानसभा का या नगर निगम का चुनाव नहीं जीत पाए।
ये कैंडिडेट कोई मज हाँ जी हाँ जी।
2007 में हम जीते थे एक चुनाव यहाँ पे नगर निगम का, जब हमारी पार्षद रेणुका गुप्ता बीजेपी से पार्षद बनी थी 2007 के अंदर।
अच्छा। रेणुका जी जी जी। हाँ जी सर।
उसके बाद आबादी का संतुलन ज़्यादा हो गया, ख़राब हो गया, अस्सी अस्सी बीस की रेशो हो गई है यहाँ पे।
हम्म।
ये कुछ फैक्टर हैं, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि सबको साथ देने की, सबको साथ ले चलने की, मुसलमानों में भी विश्वास पैदा करने की कि वो हमारे साथ आएँ, कंधे से कंधा मिला के चलें, आप पार्टी में शामिल हों, पार्टी को देखें पार्टी कैसे काम करती है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी सर।
पार्टी का नारा है सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास।
बिल्कुल। तो क्या आप उम्मीद लगाते हैं मतलब इस पच्चीस के विधानसभा में इस बार? पलड़ा
हम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उम्मीद लगाते हैं कि 2025 का विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी हमारे प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा जी के नेतृत्व में जरूर विजयी होगी।
जी। ओके। एडवोकेट जी एक लास्ट में कोई संदेश 26 जनवरी के मौके में कुछ कहना चाहेंगे आप?
26 जनवरी हमारा गणतंत्र दिवस, इस मौके पे मैं सभी देशवासियों को, अपने सभी क्षेत्रवासियों को शुभकामनाएं देता हूं और उनसे ये आग्रह करता हूं कि हम अपने देश के प्रति सदा ईमानदार रहें, देश के विकास के लिए, देश की भलाई के लिए अपने आप को हमेशा प्रस्तुत रखें और देश हमें सब कुछ देता है, हम भी देश को कुछ देना सीखें।
बिल्कुल।
जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद। धन्यवाद एडवोकेट सर। तो यह हमारी सीधी बात एडवोकेट धीरेन्द्र देव शर्मा जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता हूँ।